Hello everyone, welcome back to our channel agriculture and GK. मेरा नाम नेहा है और आज मैं डिस्कस करने वाली हूँ आपको आपसे Coriander के कल्टीवेशन के बारे में, धनिया की खेती के बारे में हम आपसे आज डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बिना देर के शुरू करते हैं वीडियो। और अगर चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक कर दीजिए, चैनल को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए और बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन रखिए। बात करेंगे हम लोग यहाँ पे आपके special course for FCI AGMT technical. आप अगर हमारे चैनल पे विजिट करिए और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ कोर्स प्राइस केवल और केवल ट्रिपल नाइन में आपको हम प्रोवाइड करा रहे हैं complete notes based on syllabus, plus आपको video lecture plus PDF provide करा रहे हैं, प्लस आपको जो है प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर है वो आपको हम यहाँ पे प्रोवाइड करा रहे हैं। तो प्लीज़ चैनल पे विजिट करिए और हमारे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करिए, हम आपको स्पेशल कोर्स जो है एफ FCI का जो है प्रोवाइड करा रहे हैं। तो प्लीज़ व्हाट्सएप पे नंबर पे मैसेज करिए अगर आप इंटरेस्टेड हो तो। चलिए बात करेंगे आज हम धनिया की खेती के बारे में और हम जो है जानेंगे क्या उसकी बोटानिकल नेम है, क्या उसकी फैमिली है, इसके इम्पोर्टेंट क्या है, इम्पोर्टेंस क्या है। तो ये सब सारी चीज़ें आज हम डिस्कस करने वाले हैं आज के अपने इस वीडियो लेक्चर में। तो सबसे पहले आ, हम बात करेंगे धनिया के बारे में, ठीक है। धनिया के बारे में हम बात करेंगे तो ये हो जाएगा आपकी फैमिली अम्बली फेरी से, अम्बल फेरी से ये बिलोंग करते हैं फैमिली। इनका जो बोटानिकल नेम होता है वो होता है हमारा कोरिएंडस, Coriander सटाइवम लीनस, ठीक है। कोरिएंडम, Coriander सटाइव, सटाइवम लीनस इसकी बोटानिकल नेम है। फैमिली है इसकी Umbelliferae. Coriandrum is an annual herb, ये एक एनुअल हर्ब है, ठीक है, हर्ब्स में आते हैं, ठीक है। फ्लावर्स are, तो यहाँ पे जो इसके फ्लावर होते हैं ये वाइट और पिंकिश फ्लावर होते हैं, ठीक है। वाइट पिंकिश पर्पल फ्लावर इसके होते हैं हमारे Coriander की या फिर हमारे धनिया की। धनिया हमारे एक कंडीमेंट क्रॉप है, ठीक है, कंडीमेंट क्रॉप मानेंगे। कंडीमेंट का मतलब क्या होता है यहाँ पे? कंडीमेंट का मतलब होता है कि एक स्पेसिफिक फ्लेवर देने के लिए जो है कि सब्जी या फिर हमारे कोई भी डिश है डिश है उसको डेकोरेट करने के लिए, प्लस उसमें जो है कि एक अलग से फ्लेवर ऐड करने के लिए वो होती है हमारे कंडीमेंट क्रॉप। तो ये एक कंडीमेंट क्रॉप है, प्लस आपकी ये Spices में अभी आते हैं इनकी सीड, जो इनकी सीड होती हैं ये एक स्पाइस में, Spices में आते हैं। कंपाउंड एम्बल, एक चीज़ बस ये पूछता है, ये इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, वेरी इंपॉर्टेंट। कंपाउंड, इसकी जो कंपाउंड ये इन्फ्लोरेसेंस होते हैं वो कौन से होते हैं, वो एम्बल होते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। फैमिली, फैमिली पूछता है, ये भी आपकी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे इस बात को।
प्लस आपकी ये जो है जो है रबी सीज़न की क्रॉप है, ठीक है, रबी सीज़न की ये क्रॉप है। प्लस आपकी जो है कि इसकी सॉइल जो है हमारी सैंडी लोम सॉइल जो है इसके लिए सैंडी लोम सॉइल और क्ले लोम सॉइल जो है बेस्ट इसके लिए होते हैं। बात करेंगे सॉइल के बारे में, क्लाइमेट के बारे में और सीज़न के बारे में। तो हमारे जो सॉइल होती हैं वो होती है हमारी वेल ड्रेन सिल्ट और loamy soil are suited for cultivation, ठीक है। वेल ड्रेन जो है हमारी सैंडी लोम सॉइल और जो है सिल्ट सॉइल जो है हमारी इसके लिए कल्टीवेशन के लिए बेस्ट होती हैं। आपकी जो है पीएच जो चाहिए होगा वो हमारा छः दस छः से आठ दस सिक्स टू एट पीएच इसके लिए चाहिए होगा। क्लाइमेट की बात करेंगे यहाँ पे तो क्लाइमेट हमारा जो है जो है वेल जो है वेल टेम्परेचर, अच्छा खासा टेम्परेचर यहाँ पे चाहिए, जो कि 20 टू 25 डिग्री सेल्सियस यहाँ पे आपको टेम्परेचर चाहिए होगा हमारे Coriander की कल्टीवेशन के बारे में। Cool and comparatively dry frost free climate, cool और कंपेरेटिवली ड्राई, ठीक है, आपके फ्रॉस्ट फ्री जो है क्लाइमेट होने चाहिए, ठीक है, जो है कुहारा से कुहासे से ये सब सारी चीज़ें बची रहनी चाहिए और जो है कि हमारी टेम्परेचर कूल तो चाहिए ही चाहिए। सीज़न ऑफ सोइंग की बात करेंगे यहाँ पे तो जून से जुलाई, ओके, जून से जुलाई हमें यहाँ पे बुआई कर सकते हैं और हम एक बुआई कर सकते हैं यहाँ पे अक्टूबर से नवंबर के टाइम पे, जो कि हमारे मेन फसल ये वाली होती है, ठीक है, मेन फसल ये वाली होती है जो कि हमारे सीड प्रोडक्शन के लिए भी यूज़ की जाती हैं। ये है आपकी Coriander, ठीक है, ये है आपकी इसकी सीड, ये है इसके फ्लावर, ठीक है, और ये आपकी जो सीड है इसको जो है कि टू पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, ठीक है, दो भाग में डिवाइड किया गया है। ये है इसका जो अम्बल की बात कर रहे थे, जो इन्फ्लोरेसेंस की बात कर रहे थे हम लोग, ये है इसका अम्बल और ये है इसकी लीफ जो कि ट्राइफोलिएट होती है, ट्राइफोलिएट होती है, ठीक है। तो ये सब सारी चीज़ें हो गई आपकी जो है यहाँ पे कल्टीवेशन जो है हम धनिया के अगर करते हैं तो ये हो गई उसकी पूरी पूरी बॉटनी। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग फील्ड प्रिपरेशन ऑफ सोइंग की। तो फील्ड हम जो है कि अच्छे से यहाँ पे टिल्थ अपने बना देंगे, ठीक है, और जो है कि हम बेड और चैनल बना देंगे अपने प्रॉपर इरिगेशन के लिए। फिर क्या करते हैं, धनिया को हम भिगा करके रखते हैं फॉर प्रॉपर जर्मिनेशन, ठीक है। प्लस उसके बाद जो है हम क्या करते हैं, सीड को अच्छी ग्रोथ के लिए, है ना, अच्छी ग्रोथ के लिए क्या करते हैं, सीड को स्प्लिट कर देते हैं, ठीक है, स्प्लिट कर देते हैं, स्प्लिट कर देते हैं, वहाँ पे क्या होता है, जर्मिनेशन अच्छी होती है। नेक्स्ट है seed will germinate in about eight to fifteen days. आठ से पंद्रह दिन के बीच में इनकी जर्मिनेशन स्टार्ट हो जाती है। Pre sowing seed hardening treatment with potassium dihydrogen phosphate. यहाँ पे क्या करते हैं, प्री सोइंग से पहले, सोइंग से पहले क्या है, सीड की हार्डनिंग ट्रीटमेंट करते हैं, जो कि यूज़ करते हैं chemical potassium dihydrogen phosphate at the rate ten gram per litre of water for sixteen hour to be done for rainfed crop. वर्षा आधारित जो भी फसलें हैं उसमें जो है कि सोलह घंटे तक के लिए ये ट्रीटमेंट हम करते हैं। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग, seeds are to be treated with azospirillum at the rate three packet per hectare. Seed को हम एजोस्पिरिलम से भी ट्रीट करेंगे, जिसमें कि पर हेक्टेयर सीड के लिए हम लोग तीन पैकेट यूज़ करेंगे एजोस्पिरिलम का। नेक्स्ट है पॉइंट हमारा seed treatment with Trichoderma viride at the rate four K G, four gram per K G of seed. Trichoderma से भी हम यूज़ करेंगे बायो कंट्रोल एजेंट ट्राइकोडर्मा से, जिसमें कि हम पर के जी सीड को फोर ग्राम जो है ट्राइकोडर्मा से हम अपने विल्ट डिजीज़ को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे ट्रीट करते हैं अपनी सीड को। तो जो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं यहाँ पे आपको ट्राइकोडर्मा ये जो है बायो, बायो कंट्रोल एजेंट हो जाएगा, जो कि विल्ट डिजीज़ को कंट्रोल करने के लिए है। और अगला है हमारा एजोस्पिरिलम। ये सब सारी चीज़ें हमारी ये हमारी फसल में को कंट्रोल करने के लिए, डिसीज़ को कंट्रोल करने के लिए यहाँ पे सीड किट को ट्रीट हम करते हैं अपने। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग सीड रेट की। तो सीड रेट के लिए हम बात करेंगे इरिगेटेड, जहाँ पे हम इरिगेशन से, ठीक है, हम अपनी क्रॉप को लगाते हैं तो वहाँ पे हमें दस से बारह किलो पर हेक्टेयर हमें पूरी की पूरी वो हमें सीड चाहिए। बात करेंगे रेनफेड के लिए तो twenty to twenty five K G per hectare rainfed crop पे हमें यहाँ पे सीड चाहिए। Whole seed will not germinate and hence the seed will split into half before sowing of for more germination. ठीक है, सोइंग से पहले मैंने बात कर ली थी कि सीड को हम तोड़ देते हैं, ठीक है, दो भाग में, ताकि हमें यहाँ पे जर्मिनेशन अच्छी मिले। हाफ होगी यहाँ से अलग निकलेगा, हाफ वाले से अलग निकलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जर्मिनेशन अच्छी करने के लिए हम सीड, सीड को स्प्लिट कर देते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे सीड ट्रीटमेंट की। तो सीड ट्रीटमेंट को और अच्छे से हम लोग पहले ही डिस्कस कर लिए, फिर भी यहाँ पे हम क्या करते हैं, for the better germination soak the seed in water for twelve hours. Twelve hours hours जो है हम यहाँ पे सीड को सोक कर देते हैं पानी में। Treat the seed with azospirillum, ठीक है, at the rate one point five K G per hectare. Azospirillum one point five K G per hectare से हम जो है कि क्रॉप को ट्रीट करते हैं। विल्ट डिजीज़ को कंट्रोल करने के लिए ट्राइकोडर्मा से भी हम यहाँ पे ट्रीट करते हैं। प्री सोइंग हार्डनिंग यहाँ पे सारी चीज़ें वहीं आ गई कि हम ये सब सारी चीज़ें कंट्रोल करने के लिए, पूरी की पूरी डिजीज़ को कंट्रोल करने के लिए हम जो है विल्ट डिजीज़ या फिर कोई भी डिजीज़ है उनसे कंट्रोल करने के लिए हम यहाँ पे ये सब सारी चीज़ें ट्रीटमेंट करते हैं। वैरायटी की बात करेंगे हम अपनी धनिया की वैरायटी के बारे में, तो वैरायटी पहली वैरायटी हो जाएगी दिल्ली लोकल, ठीक है, पहली वैरायटी हो जाएगी दिल्ली लोकल। दूसरी वैरायटी होगी पूसा सिलेक्शन, पूसा सिलेक्शन थ्री सिक्स ज़ीरो। चौथी वैरायटी हो जाएगी हमारी सी ओ वन और हो जाएगी थर्ड वैरायटी हमारी थी यहाँ पे एस फोर सेवन। ये सब जो है इम्पोर्टेंट वैरायटी है जो कि हमारी कल्टीवेट की जाती हैं। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कि जो वैरायटी कुछ इंपॉर्टेंट है उसके बारे में थोड़ी डिटेलिंग देख लेंगे हम लोग यहाँ पे। तो यहाँ पे आपकी जो वैरायटी है ये है हमारी Simpos three three, improved strain develop by intensive selection from Bulgarian material. यहाँ पे क्या है, बुल्गेरियन मटेरियल से इसको जो है कि हमारे जो है सेलेक्ट करके यहाँ पे डेवलप किया गया है सिम्पोस थ्री थ्री, ठीक है। बात करेंगे नेक्स्ट वैरायटी की C S two, selection from the germ plasm collection जो है वरांगल वेस्ट बंगाल से ये इसका जो है ये किया गया है सिलेक्शन मेथड से, इसको जर्म प्लाज्म के सिलेक्शन से इसको डेवलप किया गया है। Medium to tall, more branching, bushy type with 83 centimetre height. Medium से टॉल यहाँ पे हाइट इनकी होती है, ब्रांचिंग ज़्यादा होती है, झाड़ी नुमा होते हैं, ठीक है, और इनकी हाइट जो होती है वो 83 सेंटीमीटर हाइट होती है। ये है हमारी कैरेक्टरिस्टिक्स वैरायटी सी एस टू की। इसमें यील्ड कितना होता है, तो पर हेक्टेयर जो है 1350 किलो यहाँ पे आपको मिलता है। पर हेक्टेयर 1350 सी एस टू की वैरायटी हमें देती है। बात करेंगे अगली नेक्स्ट वैरायटी करण की। तो करण जो है ये हमारे रिकरेंस सेलेक्शंस के थ्रू यहाँ पे आपको डेवलप करी गई हैं। Progeny test, recurrence selection progeny test के थ्रू ये डेवलप की गई हैं। ये जो है इनकी जो सीड होती है वो स्मॉल सीड होती है, ठीक है। विल्ट और स्टेम गॉल डिजीज़ के अगेंस्ट ये रेजिस्टेंस ये वैरायटी है, ठीक है। इसी के लिए ये जो है कि रिकरेंस सिलेक्शन के द्वारा इसको जो है डेवलप किया गया था। विल्ट और स्टेम गॉल डिजीज़ के अगेंस्ट ये जो है कि रेजिस्टेंस है। ये है हमारी करण की वैरायटी, करण है हमारी धनिया की वैरायटी, ठीक है, जो कि हमारी विल्ट और स्टेम गॉल डिजीज़ के अगेंस्ट ये रेजिस्टेंस होती है।
नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग मैन्योरिंग की। तो मैन्योरिंग में हम क्या करते हैं, बेसल पे बेसल डोज और टॉप ड्रेसिंग यहाँ पे इंपॉर्टेंट होती हैं, ठीक है। बेस में बेसल डोज का मतलब होता है कि जब आप बुआई कर रहे हो उस टाइम, टॉप ड्रेसिंग की मतलब होती है कि सोइंग के कुछ दिन, तीस दिन बाद, पंद्रह दिन बाद, पैंतालीस दिन बाद, वो आपकी क्रॉप की रिक्वायरमेंट के हिसाब से वो ड्रेसिंग हम करते हैं, टॉप ड्रेसिंग। तो बेसल ड्रेसिंग में बात करेंगे हम लोग यहाँ पे। तो बेसल ड्रेसिंग में हमें क्या करना है, बेसल ड्रेसिंग में आपको फर्म यार्ड मैन्योर जो है दस टन पर हेक्टेयर यूज़ करेंगे हम, दस टन पर हेक्टेयर प्लस आपको जो है सौ किलो नाइट्रोजन, चालीस किलो फॉस्फोरस, बीस किलो जो है पोटास हम यहाँ पे वर्षा आधारित या फिर इरिगेटेड एरिया में हम यहाँ पे आपको जो है बेसल डोज पे देंगे। टॉप ड्रेसिंग की बात करेंगे तो टॉप ड्रेसिंग में भी done at ten K G nitrogen per hectare. तीस दिन बाद हम यहाँ पे नाइट्रोजन की टॉप ड्रेसिंग करेंगे। इरिगेशन की बात करेंगे तो यहाँ पे इरिगेशन में हम क्या करेंगे, इरिगेशन हम यहाँ पे इरिगेशन की बात करेंगे। First irrigation should be given immediately after sowing and second on third day and subsequent irrigation at seven और टेंथ डे इंटरवल। पहले इरिगेशन यहाँ पे बुआई के तुरंत बाद देंगे, फिर थर्ड डे पे देंगे, फिर जो है उसके बाद दस एक हफ्ते या फिर दस दिन के इंटरवल पे वहाँ पे हम इरिगेशन वहाँ पे करेंगे। ये है आपकी धनिया, ये है आपकी धनिया की लीफ, ये है इसके फ्लावर जो कि मैंने आपको शुरू शुरू में बात की थी कि वाइट होते हैं, मे बी पिंकिश होंगे, मे बी आपकी पर्पलिश होंगे, ठीक है। ये सब आपकी जो है धनिया के फ्लावर की वैरायटी मतलब कलर के आ, वो होते हैं, कलर होते हैं। ये है आपकी उसकी सीड। सीड को आपको बोने के साथ साथ इसको स्प्लिट करना होता है, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग आफ्टर कल्टीवेशन की बात करेंगे। आफ्टर कल्टीवेशन में क्या होता है, आफ्टर कल्टीवेशन में हम लोग क्या करते हैं, pre emergence spray of herbicides, ठीक है। प्री इमर्जेंस, ठीक है, बुआई सॉरी इमरजेंस से पहले, उगने से पहले का जो छिड़काव करना है वो हम करेंगे फ्लूक्लोरालिन से, ठीक है। फ्लूक्लोरालिन से जो है अब जो है सात सौ एम एल जो है पाँच पाँच सौ लीटर वाटर में, सात सौ एम एल पाँच सौ लीटर वाटर में मिला करके हम जो है कि पूरे के पूरे वन हेक्टेयर जो हमारी फसल है उसमें जो है छिड़काव करेंगे। Thinning is done thirty day after sowing. Thinning का मतलब है कि वहाँ पे अगर डेंसिटी ज़्यादा हो गई है, है ना, धनिया की, धनिया की डेंसिटी ज़्यादा हो गई है तो वहाँ पे थिनिंग करेंगे तीस दिन बाद, ठीक है। फिर उसके बाद जो है हम वीडिंग भी करेंगे उसके बाद, अगर न ज़रूरी होता है तो, अगर वहाँ पे वीड हमें दिखाई देते हैं।
Leaves two plant per hill, spray C C C two two fifty P P M one month after sowing, ठीक है। क्या करना है यहाँ पे, हम स्प्रे करेंगे सी सी का जो है एक मंथ बाद, ठीक है। Drought tolerant in rainfed crop, अगर मान लीजिए कि जहाँ पे वर्षा आधारित हम खेती कर रहे हैं वहाँ पे अगर हमें वो देखने को मिल रहा है, सूखा देखने को मिल रहा है, तो वहाँ पे हम जो है ट्रिपल सी का छिड़काव करेंगे। नेक्स्ट बात करते हैं हम लोग यहाँ पे प्लांट प्रोटेक्शन एंड एफिड्स के बारे में। प्लांट प्रोटेक्शन में एफिड्स को कंट्रोल करने के लिए हमें क्या-क्या करना है, तो एफिड्स को कंट्रोल करने के लिए हम क्या करेंगे, कंट्रोल बाय स्प्रेइंग मिथाइल डेमेटॉन या फिर छिड़काव करेंगे हम लोग डाईमेथियोट का, ठीक है। Aphids can be control by spraying di methyl demeton या फिर और डाईमेथियोट का हम यहाँ पे छिड़काव करेंगे एफिड्स को कंट्रोल करने के लिए। नेक्स्ट बात करेंगे विल्ट। तो विल्ट से रेजिस्टेंस वैरायटी कौन सी मैंने डिस्कस की थी, कमेंट करके बताइए, प्लीज़ कमेंट करके बताइए कि विल्ट से रेजिस्टेंस वैरायटी कौन सी थी, ठीक है। विल्ट रेजिस्टेंस वैरायटी कौन सी थी, ठीक है। तो seed treatment with Pseudomonas fluorescens at the rate ten gram per K G, ठीक है। इसको हम विल्ट को कंट्रोल करने के लिए सीडोमोनास फ्लोरेसेंस से अपने सीड को हम ट्रीट करेंगे और या फिर हम अपनी सॉइल को भी हम लोग ट्रीट करेंगे पी एफ वन के एप्लीकेशन से। ये है हमारी विल्ट की विल्ट से रेजिस्टेंस वैरायटी। नेक्स्ट बात करेंगे हम लोग पाउडरी माइल्ड्यू की। तो पाउडरी माइल्ड्यू का सिम्टम ये देख लीजिए, ठीक है। पूरी की पूरी धनिया पूरी की पूरी वाइट हो जाएंगी ग्रीन लीफ से, ठीक है। पूरी की पूरी पत्तियां सूख करके ख़त्म हो जाएंगी, ख़राब हो जाएंगी। चलिए बात करेंगे हम लोग इसके आ, बात करेंगे इसके कॉजल ऑर्गेनिज्म की, इसके सिम्टम्स की, ठीक है, और कंट्रोल की। तो पाउडरी माइल्ड्यू को कंट्रोल करने के लिए, sorry, seed treatment with Pseudomonas fluorescens, इसको कंट्रोल करने, इसको जो कॉजल ऑर्गेनिज्म होते हैं ना, वो होते हैं एरिसाइफे, एरिसाइफे पॉलीगोनी, ठीक है। ये होते हैं इसके कॉजल ऑर्गेनिज्म हमारे पाउडरी माइल्ड्यू के। तो ध्यान रखेंगे, सीड ट्रीटमेंट करेंगे सीडोमोनास फ्लोरेसेंस से, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करेंगे, स्प्रे वेटेबल सल्फर और dinocap at the time of initial appearance of disease and second spray on the tenth day interval. हम क्या करेंगे, अगर पाउडरी माइल्ड्यू का सिम्टम दिखता है तो हम वहाँ पे सल्फर का छिड़काव करेंगे, और अगर ये रेजिस्टेंस नहीं हो पाया, अगर वो वापस से सिम्टम्स हमें दिखते हैं तो हम क्या करते हैं, वहाँ पे फिर से जो है हम सल्फर का छिड़काव करेंगे दस दिन के इंटरवल के बाद। और हम क्या कर सकते हैं, और हम क्या कर सकते हैं, नीम की सीड केक जो है हम वहाँ पे स्प्रे कर सकते हैं।
अगर हमें डिजीज़ देखने को मिलता है तो नेक्स्ट स्टेप हम ये भी कर सकते हैं, नीम, नीम सीड कर्नल, नीम सीड कर्नल हम वहाँ पे जो है कर सकते हैं छिड़काव वहाँ पे अपनी डिजीज़ को से बचाने के लिए। पहला तो तुरंत सिम्टम देखने के बाद, फिर उसके बाद जो है तीसरा और चौथा हम अपने सिम्टम के अपीयरेंस के हिसाब से छिड़काव करेंगे। नेक्स्ट ये हमने बात कर ली डिजीज़ है पाउडरी मिल्ड्यू का। नेक्स्ट बात करेंगे ट्यूमर की। तो tumour, the disease appear in the form of tumour like swelling and most commonly on leaf, flower, petiole and the green part of the stem. ये क्या है, स्वेलिंग दिखेगी आपके ट्यूमर्स जो है, ठीक है, प्लस आपके फ्लावर, लीफ, पेटियोल और green part of the stem पे ये देखने को मिलेंगे। Swelling are mostly elongated and size is varying according to the size of affected plants, plant parts parts. Swelling जो है हमारी आपकी लंबी भी हो सकती है या फिर साइज़ उसकी अफेक्टेड प्लांट की जो है उसके अकॉर्डिंग जो है हमारे साइज़ के अकॉर्डिंग ही स्वेलिंग आपको देखने को मिलेगी, या फिर जितना अफेक्टेड पार्ट्स है वो उसके अकॉर्डिंग जो है स्वेलिंग आपको देखने को मिलेगी। इनको कंट्रोल करने के लिए कंट्रोल मेजर्स क्या क्या आप यूज़ कर सकते हो ट्यूमर्स को कंट्रोल करने के लिए। तो सबसे पहले तो आप जितने भी अपरूटेड जो प्लांट है, ठीक है, जो इन्फेक्टेड प्लांट है उनको जो है कि ख़त्म करोगे, ठीक है, उखाड़ करके फेंकोगे। प्लस आप जो है कि लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप रोटेशन वहाँ पे आपको यूज़ करना है इनको कंट्रोल करने के लिए। क्रॉप रोटेशन केवल और केवल आप वहाँ पे यूज़ कर सकते हो। ये है आपकी केवल केवल आपके लॉन्ग ड्यूरेशन क्रॉप रोटेशन के बारे में। बात करेंगे अगला डिजीज़ है हमारा ग्रेन मोल्ड। ग्रेन मोल्ड हमारा जो है कि ये हमारे ग्रेन्स जो हमारे धनिया के बीज है, सीड है, उसमें लगते हैं, ठीक है। तो ग्रेन मोल्ड को हम कंट्रोल कैसे करेंगे, तो इनको कंट्रोल करने के लिए हम जो है स्प्रे करते हैं कार्बेंडाजीन का। कार्बेंडाजीन का हम यहाँ पे आपको छिड़काव करेंगे इनको कंट्रोल करने के लिए पॉइंट वन परसेंट, ठीक है, पॉइंट वन वन परसेंट या फिर पाँच सौ ग्राम पर हेक्टेयर जो है हम यहाँ पे कार्बेंडाजीन का छिड़काव करेंगे ताकि हम जो है अपनी ग्रीन को ग्रीन मोल्ड से बचा सकें, ठीक है। और ये हमें देखने को कब मिलेगा, तो ग्रेन मोल्ड को कंट्रोल करने से पहले, कंट्रोल करने के लिए हमें 20 दिन पहले जो है ग्रेन सेट, ठीक है, जो अनाज है, जो हमारा सीड है, उसके बनने से 20 दिन पहले ही हमें कार्बेंडाजिन से यहाँ पे छिड़काव कर देना है ग्रेन मोल्ड को बचाने के लिए। नेक्स्ट बात करेंगे यील्ड की। तो आपकी यील्ड कितनी मिलेगी, तो यील्ड हमारी देखिए तीन तीन तरीके की हो गई। सबसे पहले तो आपके लीफ यील्ड बात करेंगे, लीफ में लीफ लेने के लिए छः से सात टन पर हेक्टेयर आपको मिलेगा।
इरिगेटेड जो एरियाज़ हैं वहाँ पे आपको जो सीड प्रोडक्शन है वो आपको जो है मिलेगी 500 से 600 किलो पर हेक्टेयर। रेनफेड में जो है ग्रेन की कितनी जो है मात्रा मिलेगी, तो रेनफेड एरिया में आपको जो है 300 से 400 केजी पर हेक्टेयर आपको जो है ये आपको सीड यहाँ पे धनिया की मिलने वाली है। देखिए इस ये जो चीज़ है ये आपकी दो भागों में स्प्लिट कर दी गई धनिया को, ठीक है, और ये आपकी पूरी की पूरी खड़ी की खड़ी ग्रेन है। तो ये हो गई आपकी यील्ड। तो थैंक यू सो मच, आपकी पूरी की पूरी क्रॉप मैंने कवर कर ली है। और अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो प्लीज़ आप चैनल पे विज़िट करिए और चैनल की प्लेलिस्ट को देखिए, वहाँ से आप जो है चैनल को विज़िट करिए और वहाँ पे प्लेलिस्ट से देखिए, आपको पूरी की पूरी फसल जो वेजिटेबल क्रॉप्स की फसल मैंने आपको कवर कर ली है। तो वहाँ से प्लीज़ देखिए और सपोर्ट करते रहिए और थैंक यू सो मच. और अगर आप हमारे डिफरेंट सोशल मीडिया पे, आप हमें सोशल मीडिया पे अगर जुड़ना चाहते हैं तो प्लीज़ आप टेलीग्राम पे जुड़िए। टेलीग्राम पे आपको पूरी की पूरी क्लास की नोटिफिकेशन वहीं पे मिलती है, आपको पीडीएफ शेयर किए जाते हैं। तो प्लीज़ चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। Thank you so much.